गुड मॉर्निंग एवरीवन बेटा, आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम एक छोटी सी कहानी सुनेंगे। एक बार की बात है कि एक बहुत बड़ा साम्राज्य था, जिसके राजा के पास हजारों सैनिक, हजारों घोड़े, हाथी और हथियार थे। और उसके राज्य के साथ ही एक और छोटा सा राजा था, जिसके पास गिनती के सिर्फ सौ सैनिक थे, कुछ घोड़े, कुछ हथियार थे। हुआ ऐसा कि बड़े राजा ने, जिसका बहुत बड़ा साम्राज्य था, उसने छोटे राजा पर आक्रमण कर दिया। अब छोटे राजा के जो सैनिक थे, वो बहुत ही डरे हुए थे। उनको पहले ही आभास हो गया था कि हम पक्का इस युद्ध में हारने ही वाले हैं। पर उस वक्त राजा के दिमाग में एक छोटी सी कहानी सूझी। उसने सैनिकों से बोला कि हम एक बार एक कॉइन लेकर, कॉइन आप सभी जानते हैं, कॉइन लेके उसका टॉस करते हैं। अगर हेड आया तो हम जीतेंगे और अगर टेल आया तो हम हार जाएँगे। तो पहले तो सभी सैनिक राज़ी नहीं हुए, पर धीरे धीरे सब सैनिकों ने बोला कि ठीक है, हम अपनी किस्मत आजमा कर देखते हैं। अगर हेड आया तो हम जीतेंगे ही और अगर टेल आया तो हम हार जाएँगे। राजा ने जैसे ही सिक्का उछाला, जैसे ही कॉइन उछाला तो हेड आया। और हेड आते ही सभी सैनिकों ने अपना पूरा जोर लगा के, अपने बेस्ट एफर्ट्स लगा के दूसरी सेना का मुकाबला करने की सोची और वो इतने जोश से भरे हुए थे कि कुछ मुट्ठी भर सैनिकों ने ही हजारों की सेना को, हजारों हाथी घोड़े को एकदम से हरा दिया। क्योंकि उनको बिल्कुल ये विश्वास था कि हमारी किस्मत में यही लिखा है कि हमने जीतना ही है तो उसी हिसाब से उन्होंने दूसरी सेना पर, बड़ी सेना पर आक्रमण किया और जीत गए। बेटा, इस कहानी से हमें ये पता लगता है कि अगर हम पहले से ही हमने पूरा सोच रखा हो, हमने पहले से ही पूरी युक्ति बना रखी हो, या हम बहुत ही डिटर्मिन्ड हों कि हमने जीतना ही है तो हमें जीतने से कोई नहीं रोक सकता। भले ही परिस्थितियाँ कुछ भी हों, भले ही हमारे सामने हजारों सैनिक, हजारों घोड़े, हाथी कुछ भी लेके खड़े हों, पर अगर हमने मन में ठान लिया है कि हमने जीतना ही है तो हमें जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो उन मुट्ठी भर सैनिकों ने ही उस बड़ी सेना का मुकाबला किया और जीत प्राप्त की। तो इस छोटी सी स्टोरी से हमें ये पता लगता है कि अगर हमने मन में कोई भी चीज़ पहले से ही सोच ली है, ठान ली है कि हमने जीतना ही है, तो हम निश्चय ही उस टारगेट को पूरा कर पाते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है कुछ इसी से रिलेटेड है। आज का हमारा टॉपिक है बच्चों प्लानिंग। तो आज का जो टॉपिक है प्लानिंग, उसमें हमें यही देखना है कि हमें पहले से ही हर चीज़ के बारे में सोच के रखना है और निश्चय ही अपने टारगेट को, अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए पूरे एफर्ट्स लगाने हैं, जैसे छोटी सेना के जो सैनिक हैं उन्होंने किया। ऐसे ही आप लोग कभी भी मान लो आपने कहीं घूमने जाना है तो उससे पहले भी हम बहुत प्लानिंग करते हैं कि क्या-क्या लेके जाना है, खाने के लिए क्या ले जाना है, पहनने के लिए क्या ले जाना है, सर्दी लग जाएगी उससे बचने के लिए क्या करना है, शूज़ कौन से ले जाने हैं, बाल कैसे बनाने हैं। तो बहुत सारे हम पहले से ही सोच समझ के अपना सामान इकट्ठा करके लेके जाते हैं ताकि हमें वहाँ पर कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो भले हम इसको अंडरस्टैंड करें या ना करें, पर ये सब क्या है, ये भी सब एक तरह की प्लानिंग ही है। तो आज का हमारा चैप्टर यही है, प्लानिंग। आज हम देखेंगे कि प्लानिंग में हमने किस तरीके से शुरू करना है। तो बेटा प्लानिंग का Meaning क्या है, let's do it. Planning means setting objectives and targets. इसका मतलब है कि प्लानिंग में सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव्स या गोल्स जो हम अचीव करना चाहते हैं उनको डिसाइड करेंगे। जैसे राजा ने क्या डिसाइड किया था, छोटे राजा ने, कि हमने जीतना ही है। So that was an objective और target. And formulating an action plan to achieve them, और उस टारगेट को, उस गोल तक पहुँचने के लिए हम अपना एक एक्शन प्लान बनाते हैं। It is concerned with both ends and means, that is what is to be done and how is it to be done. तो प्लानिंग कंसर्न्ड है कि क्या करना है, what is to be done, क्या किया जाना है, and how is it to be done, और किस तरीके से इसको करना है। तो In nutshell I can say जो प्लानिंग है it is deciding in advance about the future course of action, what is to be done, when it is to be done, how it is to be done, by whom it is to be done, and what is the objective or target behind doing all these things. Then जो प्लानिंग है, जो प्लानिंग है, it seeks to bridge the gap between where we are and where we want to go. जो प्लानिंग है हमारी प्रेजेंट पोजीशन से हमें जो हम फ्यूचर पोजीशन पर पहुंचना चाहते हैं उसके बारे में हमें रास्ता दिखाती है। तो it fills the gap between your present position and future position. It tells where we are and where we want to reach. और वहाँ पहुँचने के लिए क्या डिफरेंट मोड्स हम अडॉप्ट करेंगे उसके लिए भी प्लानिंग हमें गाइड करती है। तो planning seeks to bridge the gap between where we are and where we want to go. तो यहाँ से आपको ये पता लग गया होगा तो प्लानिंग क्या है, it is thinking in advance about the future course of action. It tells us where we are, where we want to go and what is the target behind doing all these things. तो प्लानिंग का जो बेसिक पर्पस होता है, हम किसी ना किसी टारगेट को अचीव करने के लिए ही प्लानिंग करते हैं। नेक्स्ट हम करेंगे Features of Planning. यहाँ कई सारे Features आपको दिख रहे हैं। One by one we will do all these features. Like we have the first feature, planning focuses on achieving the objectives. तो यहाँ पर भी मेन स्ट्रेस किस बात पे है, objectives. As specific are set out in the plans along with the activities undertaken to achieve them. जो प्लानिंग है ये हमें पहले ही बता देता है कि कौन-कौन से एक्टिविटीज़ हमने कैरी ऑन करनी है ताकि हम टारगेट को अचीव कर पाएँ। They act as a guide for deciding what action should be taken and in what direction. ये हमें ये भी बताते हैं कि हमने क्या एक्शन लेना है, किस डायरेक्शन में लेना है। Planning has no meaning unless it contributes to achievement of predetermined goals और ऑब्जेक्टिव्स। अगर प्लानिंग में हमें यही नहीं बताया गया क्या हमने टारगेट अचीव करना है, कैसे अचीव करना है, तो प्लानिंग का कोई भी पर्पस नहीं है। तो जो प्लानिंग है हमेशा स्टार्ट होती है ऑब्जेक्टिव के साथ। जो गोल्स, जो टारगेट्स हम अचीव करना चाहते हैं उसके साथ ही हमारी प्लानिंग शुरू होती है। जैसे ही हमने टारगेट सेट किए उसके बाद प्लानिंग में ये डिसाइड किया जाता है कि क्या-क्या तरीके हैं, क्या मेथड्स हैं, प्रोसीजर्स हैं जो हमें उस ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए हमारी हेल्प करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पर आपने कोशिश करनी है कि जो प्लानिंग है किस चीज़ पे फोकस करती है, ऑब्जेक्टिव्स पे। जो प्लानिंग है it will tell you what are your objectives और गोल्स। गोल्स सेट करने से, डिटरमिन करने से ही हमारी प्लानिंग शुरू होती है। जैसे ही हम गोल सेट करते हैं उसके बाद ही हम डिसाइड करते हैं कि उस गोल को अचीव करने के लिए हमारा कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा। नेक्स्ट फीचर देखते हैं। नेक्स्ट फीचर है हमारे पास planning is futuristic. Futuristic means जो प्लानिंग है हमेशा फ्यूचर के बारे में होती है। It is always based on forecasting the future events and conditions. जो प्लानिंग है बीते समय के लिए नहीं हो सकती, यह हमेशा किस चीज़ के लिए होती है, फ्यूचर में जो वक्त आएगा, जो समय आएगा उसके लिए प्लानिंग की जाती है। It always involves looking ahead and preparing the future to meet future events effectively to the best advantage of the organization. इसका मतलब है जो प्लानिंग है हमेशा आगे की ओर देखती है। अगर हमने पिछली कुछ गलतियाँ की हैं तो हम उन गलतियों को एनालाइज करके उनसे कुछ सीख लेते हैं कि जो गलतियाँ हमारे पास पीछे हुई हैं वो गलतियाँ फ्यूचर में रिपीट नहीं होनी चाहिए। तो प्लानिंग क्या है, it is always looking ahead. और ये मैनेजर्स को तैयार करती है कि हमने जो भी ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स या टारगेट्स सेट किए हैं उनको कैसे अचीव करना है। जितने भी हमारी ऑर्गेनाइजेशन में मैनेजर्स होंगे वो सारे अपनी फोरकास्टिंग के बेसिस पर, अपनी एजम्पशंस के बेसिस पर या जैसा उनको लगता है कि एनवायरमेंटल स्कैनिंग के बेसिस पर ऑर्गेनाइजेशन के बेस्ट इंटरेस्ट में अपने सारे डिसीजंस लेंगे। तो प्लानिंग क्या है हमेशा, it is always made for future. Next हमारे पास जो फीचर है, it is planning is pervasive. ये परवेसिव वर्ड हमने पहले भी सुना है। परवेसिव मीन्स यूनिवर्सल। तो what does it mean? Means जो प्लानिंग है it is a universal concept. It is required in all the organizations at All levels of management. ठीक है, तो जो प्लानिंग है हर जगह पर चाहिए हमें, हर ऑर्गेनाइजेशन में चाहिए। और जो प्लानिंग है it is a pervasive function, हर जगह पर प्रेजेंट है, चाहे हम घर में हैं, चाहे हम स्कूल में हैं, चाहे हम बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में हैं, whether we are in temple और we are in gurdwara, everywhere we require some sort of planning. बिना प्लानिंग के हम कोई भी टारगेट अचीव नहीं कर सकते। उसके बाद जो प्लानिंग है ये सिर्फ टॉप लेवल मैनेजर्स का काम नहीं है, प्लानिंग हर लेवल पे की जाती है। बट जो बेसिक प्लान्स हैं, पॉलिसीज़ हैं, ऑब्जेक्टिव सेट करना, वो सारा टॉप लेवल मैनेजमेंट करेगी और उनकी गाइडलाइंस की दिशा में ही, उनकी गाइडलाइंस की डायरेक्शन में ही डिफरेंट जो मिडल लेवल मैनेजर्स हैं और लोअर लेवल मैनेजर्स हैं वो प्लानिंग करेंगे ताकि हम अपनी डे टू डे एक्टिविटीज़ को कैरी ऑन कर सकें और रिजल्ट्स को अचीव कर पाएँ। नेक्स्ट हमारे पास फीचर है planning involves choice and decision making. देखिए जो प्लानिंग है ऐसा नहीं है कि बस जो मन में सोच लिया वही हमारी प्लानिंग हो गई, नहीं। जो प्लानिंग है किसी भी टारगेट को अचीव करने से पहले उस टारगेट को अचीव करने के क्या-क्या डिफरेंट मेथड्स हैं, क्या-क्या डिफरेंट अल्टरनेटिव्स अवेलेबल हैं, वो सारे पहले हमें लिस्ट आउट करने पड़ेंगे। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए हम कोई भी काम करना चाहते हैं, उसको काम को हम चार पांच तरीके से पूरा कर सकते हैं। तो पहले हम उन सारे डिफरेंट अल्टरनेटिव्स की लिस्ट बनाएंगे, फिर उन सारे अल्टरनेटिव्स का एनालिसिस करेंगे in terms of their positive points and negative points. फिर उन सब का एनालिसिस करेंगे। एनालिसिस के बाद we will choose one best alternative amongst various alternative courses of action. For example, अगर हमने कहीं से रॉ मटेरियल ख़रीदना है, हमारे पास पांच सप्लायर्स हैं, ठीक, तो हम पांचों से नहीं खरीदेंगे, ना पहले से ही खरीदेंगे, हम पांचों सप्लायर से कोटेशंस लेंगे, सबकी टर्म्स एंड कंडीशंस देखेंगे, एनालिसिस करेंगे। उसके बाद जो एक बेस्ट सप्लायर है, जो हमें बेस्ट सूटेड है, जो हमें रेट भी कम दे दे, कम प्राइस पे वो दे दे रॉ मटेरियल, प्लस हमारा ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी उसमें बच जाए, या हमारा जो गुड्स की स्टैंडर्डाइजेशन है या रॉ मटेरियल की स्टैंडर्डाइजेशन है उस क्वालिटी को भी वो पूरा करता हो, उन सब का एनालिसिस करने के बाद हम एक ही सप्लायर चूज़ करेंगे जिससे हम वो सामान खरीदेंगे। सो that way जो प्लानिंग है it involves choice and decision making. इसमें हम बहुत सारे अल्टरनेटिव्स को पहले सर्च आउट करेंगे, उसके बाद अल्टरनेटिव्स की लिस्ट बनाएंगे, then जो बेस्ट अल्टरनेटिव होगा on the basis of overall analysis हम उसी अल्टरनेटिव को चूज़ करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग हम अपना वर्क कैरी ऑन करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास फीचर है planning is a continuous process. देखिए जो प्लानिंग है it is also a continuous function. ठीक है, it is the first function of management. It is a never ending process, it is a continuous process, because जो प्लान्स हैं they are always to be prepared, they are always to be modified according to the changing circumstances. तो यहाँ देखिए, plans are made for a specific time period, for example for a month और for a quarter और for a year. At the end of that period, new plans have to be prepared since conditions and requirements change from time to time. जैसे ही हमारा वो टाइम पीरियड जिसके लिए हमने प्लानिंग की थी वो ख़त्म होता है तो हमें फिर से प्लानिंग करनी पड़ेगी। In other words, once a plan is framed, it is implemented and then it is followed by another plan and so on. पहले हम एक प्लान बनाते हैं, फिर उसकी इम्प्लीमेंटेशन करते हैं, फिर उसको फॉलो अप करते हैं। फॉलो अप में अगर आपको कुछ कमी लगती है तो फिर से एक नया प्लान बनता है। सो that way हम ये कह सकते हैं जो प्लानिंग है वो भी एक नेवर एंडिंग प्रोसेस है, ये हमेशा चलती रहती है, क्योंकि अगर हमें सक्सेसफुल रहना है तो we have to continuously scan the business environment and keep on making changes in our plans according to the circumstances. For example, अगर हम बात करें कि हमने एक प्लान जो बनाया जो हमारा था डिमांड को पूरा करने के लिए इन द बूम पीरियड, उस वक्त हमने बहुत लार्ज स्केल प्रोडक्शन की, बहुत सारा मटेरियल ख़रीदा, रॉ मटेरियल ख़रीदा और बहुत सारे वर्कर्स को काम पे लगाया because that was the boom period. अब जैसे ही वो आपने प्लानिंग शुरू की, आपका काम चलता गया, दो तीन चार महीने के बाद सपोज डिप्रेशन आ गया। अब वो बूम पीरियड वाला प्लान जो है डिप्रेशन पीरियड में काम नहीं करेगा क्योंकि उस वक्त डिमांड बहुत कम हो जाएगी। तो अब हमें डिप्रेशन पीरियड के हिसाब से अपने पुराने प्लान को चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, सो that way जो प्लानिंग है it is a never ending process, it is a continuous process. एक प्लान शुरू हुआ, इम्प्लीमेंट हुआ, उसको फॉलो अप किया गया, फिर से एक नया प्लान, उसके बाद फिर, फिर नया प्लान एंड सो ऑन। ऐसे ही हमारा काम हमेशा चलता रहता है। नेक्स्ट हमारे पास जो फीचर है, planning is a mental exercise. देखिए जो प्लानिंग है एक तरीके की मेंटल एक्सरसाइज है। जो प्लानिंग है It is <clears throat> a sort of process which requires higher thinking skills. ठीक है, it requires application of mind and sound judgement, means इसके लिए बहुत दिमाग की ज़रूरत है। It is an intellectual activity which requires logical and systematic thinking rather than the guess work. Planning में हम यूँ नहीं चल सकते कि ठीक है कि जैसा भी हुआ कोई बात नहीं, नहीं, जो प्लानिंग है एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है, इसके लिए हमें बहुत सोचना पड़ता है, ठीक। और अगर आप सोच के समझ बूझ से ही प्लानिंग करोगे तब भी आप सक्सेसफुल रह सकते हो। Then जो प्लानिंग है it is also closely interconnected with your creativity and innovation. Planning में हमें बहुत सारी एजम्पशंस, प्रिडिक्शंस, एनवायरनमेंट की स्कैनिंग करनी पड़ती है which requires very higher level of intelligence. दूसरा, प्लानिंग में हमें बहुत सारे अल्टरनेटिव किसी काम को करने के अगर अवेलेबल होते हैं तो हमें उन सारे अल्टरनेटिव्स को ध्यान से एनालाइज करना पड़ेगा in terms of its positive points and negative points. Then उन सब का फर्दर एनालिसिस करने के बाद ही हम एक पर्टिकुलर अल्टरनेटिव को चूज़ कर सकते हैं। सो that way जो प्लानिंग है एक तरीके का इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है, इसके लिए हमें बहुत सारी क्रिएटिविटी और इनोवेशन की ज़रूरत है, तभी हम अपने टारगेट्स को सक्सेसफुली अचीव कर सकते हैं। अगर हम कहें कि एक, अ, ऐसा पर्सन जिसमें एक साउंड माइंड एंड जजमेंट नहीं है वो प्लानिंग कर लेगा तो वो गलत होगा। The person who is having a sound mind and sound judgment, only those people can do the planning in order to achieve the target. So on the whole you can say what is planning. So planning is deciding in advance, thinking in advance about the future course of action in order to achieve certain predetermined objectives. उसके बाद Features की अगर हम बात करें, हमने कई सारे Features डिस्कस किए। It contributes to objectives, it is continuous process, it is futuristic, it is it involves decision making and planning is a mental exercise. So that's all for today's video. Thank you. Have a nice day.